दोस्तों आजकल बहुत सारे फ्रॉड हो रहे हैं। फ्रॉड इस लेवल के हो रहे हैं कि कंपनी के नाम पे रजिस्टर्ड कंपनियां भी फ्रॉड कर रही है। ऐसे में आपके लिए बहुत ज़रूरी हो गया कि आप इस चीज़ को समझ सके कि कौन सी कंपनियां फर्जी है और कौन सी कंपनियां सही में रियल जेन्युइन है। और इसको समझने के लिए ये वीडियो आपको बहुत हेल्प करेगी। क्यों? क्योंकि सबसे पहले इस वीडियो में सीखेंगे कि आखिर कंपनियां जो है कैसे पता करें कि वो रजिस्टर्ड है या नहीं है। पहला बात, मतलब कि प्राइवेट लिमिटेड कोई कंपनी है तो कहाँ से चेक कर सकते हैं। दूसरी बात, अगर ये private limited company register सिर्फ हो जाए तो क्या इससे फ्रॉड रुक जाता है, और अगर कोई company private limited company fraud करता है तो कैसे उसके जड़ तक पहुंच सकते हैं, ये सारे चीज़ सीखेंगे और बहुत आपको फायदा पहुंचाएगा, इसकी तो गारंटी देता हूं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अजय और आप देख रहे हैं AS Informer. सबसे पहली बात कि आजकल फ्रॉड क्यों हो रहा है। फ्रॉड की संख्या इसलिए बढ़ रही है कि लोगों के पास पैसे नहीं, वो चाहते हैं किसी न किसी तरह से लोगों को ठग करके, बेवकूफ़ बना करके वो पैसे कमा ले, क्योंकि जो सिचुएशन है वो आपको तो जानकारी है ही, लेकिन यहाँ पे आपको बचना जरूरी है। क्योंकि पहले की बात, अगर कोई बेवकूफ़ अवेलेबल है इस धरती पे तो समझदार लोग उसको बेवकूफ़ बना करके उससे पैसा निकाल लेगा। तो समझदारी इसी में है कि आप अपने आप को बचाएं। तो बचाने के लिए जब भी कोई आपसे कोई कंपनियां पैसा मांगे या कोई आपके सर्किल के लोग जो है नौकरी करने जाते हैं तो सबसे पहले चेक करें कि वो कंपनी रजिस्टर्ड है या नहीं है। कंपनियां दो तरह से रजिस्टर्ड हो सकती है, एक फॉर्म एक्ट के तहत, एक होता है प्राइवेट लिमिटेड कंपनियां रहती है। जनरली प्राइवेट लिमिटेड की मैं बात करता हूं तो प्राइवेट लिमिटेड कंपनियां जैसे ही नाम बोलेगी तो एक बात जान लीजिए कि उसका ऑफिशियल रिकॉर्ड इंटरनेट से भी चेक किया जा सकता है, जो कि MCA के MCA 21 जिसको कहा जाता है, MCA के ऑफिशियल वेबसाइट। अब MCA क्या होता है? MCA का मतलब मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर होता है, जहां पे प्राइवेट लिमिटेड कंपनियां रजिस्टर्ड होती है। उसका नंबर, उसके नेम से भी आप उसके वेबसाइट से सर्च कर सकते हैं। उससे पता क्या चलेगा? उससे पता चलेगा कि ये कंपनियां कब रजिस्टर्ड हुई थी, इसका जो है कितने से मतलब कि ये कंपनी स्टार्ट किया है, इसका जो है डायरेक्टर कौन कौन है, इसका जो रजिस्टर्ड ऑफिस कहाँ है, इसका एक तरह से जो इसका चार्टेड अकाउंटेंट होगा उसके ईमेल आईडी भी वहाँ पे मेंशन रहेगा। तो ये एक तरह से डिटेल निकाल सकते हैं कि कंपनियां रजिस्टर्ड है या नहीं। लेकिन सवाल फिर से वही आता है कि अगर सिर्फ प्राइवेट लिमिटेड कंपनियां रजिस्टर्ड हो जाए तो क्या फ्रॉड करना मतलब कि नहीं संभव है? मतलब जो प्राइवेट लिमिटेड रजिस्टर्ड है तो क्या आंख मूंद करके उस पर विश्वास कर लिया जाए? तो इसको मैं एक रियल लाइफ एग्जांपल से समझाता हूं, फिर आप ही समझ जाएंगे कि असल में ये मतलब मैं जो कहना चाह रहा हूं वो कहने का मतलब क्या है। देखिए, अगर कोई भी आपके सर्किल में कोई अनजान आदमी आए और वो अपना सिर्फ वोटर कार्ड दिखा दे, वोटर लिस्ट का जो जैसे कि पहचान पत्र जो होता है, वोटर आईडी होता है, वो आपके दिखा दे और कहे कि मैं तो इस देश का वासी हूँ, इस देश का नागरिक हूँ, इतना कहने के बाद क्या उसके साथ आप डील कर सकते हैं? उस पर आंख मूंद के विश्वास कर सकते हैं?
तो शायद इसका आंसर होगा नहीं। क्यों? क्योंकि सिर्फ वोटर आईडी हो जाने से, इस देश का जो नागरिक हो जाने से ये गारंटी नहीं मिलता है कि वो आपके साथ फ्रॉड नहीं करेगा। उससे सिर्फ एक गारंटी मिलता है कि आप उसके ओरिजिनल लोकेशन तक, उसके घर तक, उसके होम टाउन तक पहुंच सकते हैं उस आदमी के बारे में। इन केस कभी किसी टाइप का बहुत बड़ा फ्रॉड हो गया या अगर गवर्नमेंट चाह लिया तो, लेकिन वो आपके साथ फ्रॉड करेगा नहीं, इसकी कोई गारंटी नहीं देगा। ये कैसे हो सकता है? ये आपके अपने ब्रेन पे डिपेंड करता है कि आप पहले उसके साथ अगर कोई डील कर रहे हैं तो एक आईडी प्रूफ तो हो गया, लेकिन इसके बाद उसके साथ डील किस टाइप का कर रहा है, अगर उस फील्ड में वो काम कर रहा है तो कितने सालों से कर रहा है, जिस जिसके साथ काम किया है क्या उसके साथ उसने फ्रॉड किया है या उसके साथ एकदम नीट एंड क्लीन रहा है। ये सब जब समझ जाते हैं तभी जाकर के आप अपना पैसा उसको लगाते हैं या उसके साथ कोई भी काम करते हैं। बस यही चीज़ जो है आता है कंपनी के फील्ड में भी। प्राइवेट लिमिटेड कंपनियां सिर्फ एक तरीका है जहां पे गवर्नमेंट को ये बताया जाता है कि हाँ मैं एक कंपनी हूं जो मैं चला रहा हूं, इसका डायरेक्टर ये है और इस फील्ड में ये काम कर रही है। इससे क्या होगा? इससे ये होता है कि गवर्नमेंट को पता रहता है कि ये कंपनी है, इसको मॉनिटर करना है और अपना जो ऑडिट अपना कराते रहता है, है ना, ऑडिट के टाइम में कराता है। तो ये एक रिकॉर्ड में हो गया। अब कंपनी सिर्फ रजिस्टर्ड हो जाने से ये कोई गारंटी नहीं है कि वो जो है फ्रॉड नहीं करेगा, कर सकता है आपके साथ, जो कि मैं एक रियल लाइफ एग्जांपल के साथ बताया हूँ। तो जब भी किसी भी कंपनी में अगर कोई कहे कि पैसा लगाइए, इन्वेस्ट करिए, तो सतर्क हो जाइए। और अगर नौकरी के नाम पे जो बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करे, कोई घूस मांगे, कोई बिचौलिया, तो वहाँ पे भी आप सतर्क हो जाइए। क्यों? क्योंकि यहाँ पे चांस बन सकता है कि वो आपके साथ फ्रॉड कर लेगा। अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आती है? प्रॉब्लम ये आती है कि लोगों के पास नौकरी नहीं रहता है, लोग जो है ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाने का लालच रखते हैं, तो कोई पैसा उसमें लगा देता है या वहाँ जा कर के काम करता है। तो एक बात याद रखिएगा, कहीं भी पैसा लगाते हैं और काम करते हैं तो पहले वो देखिए, हो सकता है कि कोई कंपनियां नया नया होगा, उसका कोई हिस्ट्री नहीं होगा, तो फिर क्या उसमें काम नहीं करना चाहिए? करना चाहिए। लेकिन जो काम कर रहे हैं आप अपने स्किल के अनुसार कर रहे हैं, या अगर आप पैसा लगाए तो उस पैसे का इस्तेमाल वो कंपनियां कहाँ करेगी, एकदम ट्रांसपेरेंसी रहेगा तभी आपको समझ में आएगा। आप काम करने जा रहे हैं तो कौन सा काम करेंगे, वो काम का आउटपुट क्या होगा, ये आपको बेहतर ढंग से समझ में आएगा। और जब तक आपको समझ में नहीं आएगा, आप सोचिएगा कि कम काम करके ज़्यादा पैसा दे दे, और अगर ऐसा कंपनी कह रही है तो 100% मानिए कि आपको बेवकूफ़ बना रही है। और हाँ, अगर रजिस्टर्ड कंपनियां हैं, अब एक बात मुझे बताइए, आप खुद सोच के देखिए, जो कि मैं आपको बताने वाला हूं, क्योंकि वीडियो यहां तक देख लिए हैं तो आपके लिए एक गोल्डन टिप्स जरूर मैं आपसे शेयर करना चाहूंगा। अगर आपको कोई आए और कहे कि मैं इस कंपनी का डायरेक्टर हूं या मेरा ये कंपनी है, इस कंपनी से आया हूं और आपको मैं ये ऑफर दे रहा हूं, अब ये मुझे बताइए कि कैसे आप जानेंगे कि ये ओरिजिनल पर्सन है। हो सकता है कि कोई बंदा आए, मान लीजिए आज तो रिलायंस के बारे में आप जान रहे हैं कि इसका कौन है director, board of director, chairman कौन है, ये सब आप फेमस कंपनी है। लेकिन कोई ऐसा XYZ ABCD private limited company आ जाए और कंपनी बढ़िया है लेकिन उतना ज़्यादा पॉपुलर नहीं है, वो रियल में कंपनी एग्जिस्ट कर रही है, उसका ट्रैक रिकॉर्ड बढ़िया है, सब कुछ है, लेकिन कोई तीसरा बंदा आ जाए और कहे मैं ही इस कंपनी से आया हूँ, उसका रिप्रेजेंटेटिव हूँ, जबकि वो ठग हो, बेवकूफ़ बनाने वाला हो, तब कैसे पता करिएगा? तो इस चीज़ में आप कंपनी को ज़रूर विजिट करिए, कंपनी के ऑफिशियल रिकॉर्ड जो होता है वहाँ जाके कांटेक्ट करिए और MCA पे जो ईमेल होगा उससे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। बस इतना ही होता है प्राइवेट लिमिटेड का काम। लेकिन अगर कोई कंपनियां किसी फील्ड में काम कर रही है तो उस फील्ड से रिलेटेड जो मॉनिटरिंग गवर्नमेंट का बॉडी होगा उससे अफिलिएशन होना नेसेसरी हो जाता है। अगर मतलब एक एग्जांपल ऐसे भी ले सकते हैं, प्राइवेट लिमिटेड रजिस्टर्ड आप देखिएगा कि कोचिंग संस्था भी होता है, हॉस्पिटल भी होता है, इसके बाद जो है सीड कंपनी एग्रीकल्चर में भी होता है, इसके बाद टेक्नोलॉजी में भी होता है। क्या सिर्फ प्राइवेट लिमिटेड रजिस्टर कर ले और वो काम करना शुरू कर देगा? नहीं, इसके लिए ज़रूरत होता है कि वो उस फील्ड का जो भी गवर्नमेंट का जो मतलब कि डिपार्टमेंट होगा उस डिपार्टमेंट से उसका रजिस्ट्रेशन होना भी नेसेसरी होता है। जैसे कि अगर कोई कोचिंग संस्था है तो एजुकेशन फील्ड से मान्यता प्राप्त होना चाहिए, अगर कोई हॉस्पिटल है तो हेल्थ सेक्टर से मान्यता प्राप्त होना चाहिए, अगर कोई टेक्नोलॉजी कंपनियां हैं तो IT ministry से मान्यता प्राप्त होना जरूरी है। प्राइवेट लिमिटेड के अलावा ये दोनों दो चीज हो जाती है और यहीं पे लोग मात खाते हैं, यहीं पे लोग बेवकूफ़ बनते हैं। उनको लगता है कि ये प्राइवेट लिमिटेड है तो इसी से काम चल जाता है। दोस्तों बात यह है कि आजकल फ्रॉड होने की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, लोगों में कंफ्यूजन बढ़ गया है, लोगों को जानकारी नहीं है और इनफैक्ट सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम यहाँ पे आती है कि आपके आसपास के लोग जो आपके रिलेटिव हो सकते हैं कि वो शर्म के मारे या तो आपको बताए नहीं और या उनको लगेगा कि मैं बता दूं तो मेरा काम बिगड़ जाएगा, इसलिए चुपके चुपके वो कहीं पैसा लगा देते हैं या क्या करते हैं कि वो अगर लगा भी दिए, गलती हो गई तो वो आपको बताते नहीं है। तो बेहतर यही होगा कि आप लोग इस वीडियो को पूरे सारे सर्कल में फैला दीजिए, चुपके चुपके अकेले अकेले वो देख लेंगे। अगर उनके साथ कोई घटना नहीं हुई है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये वीडियो देखने के बाद वो अपने आप को सेव कर सकते हैं, बचा सकते हैं। इसी के लिए मैंने ये वीडियो बनाया था। कंटेंट बाकी कैसा लगा मुझे कमेंट में तो बताइएगा। साथ ही साथ अगर कंटेंट रियली आपको पसंद आता है तो लाइक तो बनता ही। मिलते हैं फिर से फ्रेश और अपडेटेड इन्फॉर्मेशन के साथ नेक्स्ट वीडियो में।